हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Rajani Ogre Official में। आज मैं बनाने वाली हूँ मटर का चटपटा नाश्ता। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मटर को छील लेना है। ठंड का मौसम है तो मटर सभी के घरों में मिलेगा ही, तो जब भी आपको भूख लगे तो ये चटपटा नाश्ता बनाकर खा लीजिएगा। तो मटर को उबाल लेते हैं। एक गिलास पानी ली हूँ, उसमें मटर डालकर मटर को उबलने के लिए दस मिनट तक रखते हैं। तब तक हम लोग आटा तैयार कर लेंगे। मैंने एक कटोरी आटा ली है, स्वाद अनुसार नमक और हल्का हल्का पानी डालकर इसे अच्छे से पूड़ी बनाते हुए उस टाइप का इसे गूँथ कर तैयार कर लेंगे। हमारा मटर उबल गया है, अब इसे छान लेते हैं और मिक्सी या चॉपर में दरदरा पीस लेंगे। मैं यहाँ चॉपर की सहायता ले रही हूँ और इसे दरदरा पीस कर तैयार कर रही हूँ। मेरा मटर दरदरा पीस कर तैयार हो गया है। अब इसे तलने की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, आधा चम्मच जीरा, लहसुन और हरी मिर्च, इन सबको डालकर कुछ सेकंड के लिए अच्छे से चला लेना है। फिर डालना है प्याज। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है, इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हमारा प्याज पूरा हो गया है, इसमें डालेंगे मटर और अच्छे से चला लेना है। अब फिर डालेंगे गरम मसाला, हल्दी और टमाटर। थोड़ा स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से इसे पका लेना है। अब हमारा चाट बनकर तैयार हो गया है। जो गूँथे हुए हैं उस आटे से गोल बेल लेना है। अब उसमें एक चम्मच चाट को लेकर साइड साइड में पानी डालकर इसे रोल कर लेंगे ताकि ये अच्छा दिखे। हम एक शेप दे रहे हैं आपको, जैसा भी इसको बना सकते हैं, जिस रूप में इसका शेप दे सकते हैं आप कर लेना। मैं इस टाइप के इसको बना रही हूँ। चाकू की मदद से इसे कट कर लेना है ताकि हम पकाएं उस टाइम अच्छे से पक भी जाए और एक डिजाइन बनकर तैयार भी हो जाए। साइड साइड में पानी डालकर इसे रोल कर लेना है दो से तीन बार। आप जितना बड़ा इसको बेले हैं उतनी बार इसको रोल कर सकते हैं। अब इसे साइड में पानी डालकर अच्छे से फोल्ड कर लेना है ताकि हम जो शेप दे रहे हैं वो अच्छा दिखे। देखिए हमारा ये रोल बनकर तैयार हो गया है। दिखने में भी कितना अच्छा और टेस्टी लगेगा। देखिए अच्छा लग रहा है। अब कढ़ाई गरम है, इसमें एक एक करके इन सबको डालकर पका लेना है। इसे पकाने में दो मिनट भी नहीं लगता है, गरम रहता है जब कढ़ाई तो। अब इस देखिए पलटाते हैं, कितना अच्छा और भूरा टेस्टी लग रहा है। देखकर खाने का मन कर रहा है। अब इसे टमाटर की चटनी या किसी भी सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है। आप समोसे कचौड़ियाँ खाने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है। आप इसे घर पर दस मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और अपनी भूख मिटा सकते हैं। Thank you for watching.